हेलो स्टूडेंट्स, इंपीरिकल इंस्टिट्यूट के इस लर्निंग प्लेटफॉर्म पर आज हम सीखेंगे एक नई स्टोरी से SSC में आ चुके 20 सिनोनिम वर्ड्स को याद रखना। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं क्वेश्चन किस प्रकार से SSC में पूछे जाएंगे। यहाँ पर एक शब्द दिया गया है यार्ड स्टिक, इसके चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो आपको एक सही आंसर ढूंढना है जो कि यार्ड स्टिक का एक सही सिनोनिम होगा। इस प्रकार से इस वीडियो के अंत तक जाते जाते आप इस प्रकार के सभी क्वेश्चंस के आंसर दे पाएंगे। तो चलिए एक बार इस स्टोरी को समझ लेते हैं कि किस प्रकार से ये स्टोरी पढ़ना है। यदि आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, सबसे पहले डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई link how to use story के ऊपर क्लिक करके सबसे पहले आप पता कर लें कि किस प्रकार से इस स्टोरी का इस्तेमाल करना है या उपयोग करना है। चलिए इस स्टोरी को एक बार पढ़ लेते हैं। जलवायु परिवर्तन बड़ी तेजी से हो रहा है। प्रकृति हमें इशारा करना चाहती है कि अब हमें पीछे हट जाना चाहिए, वरना अंत में लिए गए असली निर्णय यानी अहम निर्णय भी महत्वहीन साबित होंगे। इस सब के लिए मनुष्य का लालच ही जिम्मेदार है, जिसने सभी मानदंडों को नज़रअंदाज किया और जलवायु को विषैला बना दिया। स्थिति चाहे निराशाजनक हो, पर हमें एक दूसरे को दोषी न ठहरा करके स्थिति ठीक करने की कोशिश करनी चाहिए। तो इस प्रकार से इस स्टोरी की सहायता से हम ये लाल अक्षरों में लिखे शब्दों को ENGLISH में पढ़ेंगे। चलिए अब इस स्टोरी की शुरुआत करते हैं। यहाँ पर तीन सेंटेंस से हम छह VOCAB याद करने की कोशिश करेंगे। शब्द होंगे परिवर्तन, इशारा करना और पीछे हटना। अब इससे हम कैसे पढ़ेंगे, चलिए देखते हैं। जलवायु परिवर्तन, परिवर्तन को कहा जाता है ट्रांजिशन यानी चेंज, बड़ी तेजी से हो रहा है। प्रकृति हमें इशारा, इशारे को ENGLISH में कहा जाता है बैकॉन यानी कॉल्ड, बैकॉन कॉल्ड, इशारा करना चाहती है, बैकॉन कॉल्ड करना चाहती है कि अब हमें पीछे हट जाना, पीछे हट जाने को कहा जाता है रेग्रेस, बैकस्लाइड, पीछे हट जाना चाहिए। इस प्रकार से आपको इन शब्दों को याद रखना है। इस स्लाइड को आप यहाँ पर रोक करके अच्छे तरीके से याद कर सकते हैं। चलिए अब यदि आप याद कर चुके होंगे तो हम एक छोटा सा टेस्ट ले लेते हैं। यहाँ पर इन खाली जगहों पर आपको स्लाइड को रोक करके, वीडियो को रोक करके यहाँ पर इन खाली जगहों पर दिए गए शब्दों को लिखना है। तो यहीं पर हमारा एक छोटा सा टेस्ट हो जाएगा। आप वीडियो को रोक करके इन वर्ड्स को लिख सकते हैं। चलिए आगे के तीन सेंटेंस को अब हम पढ़ते हैं। अगले तीन सेंटेंस कुछ इस प्रकार से हैं। वरना अंत में लिए गए अहम यानी अहम यानी महत्वपूर्ण निर्णय भी महत्वहीन यानी बिना किसी महत्व के साबित होंगे। इसके लिए मनुष्य का लालच ही जिम्मेदार होगा। चलिए देखते हैं इन्हें ENGLISH में क्या कहा जाता है। हमें वर्ड पढ़ना है अहम, महत्वहीन और लालच। तो चलिए देखते हैं। वरना अंत में लिए गए अहम, अहम यानी जेन्युइन, ओरिजिनल निर्णय भी महत्वहीन, महत्वहीन को कहा जाता है लिटिल या फिर ट्रिवियल, लिटिल ट्रिवियल साबित होंगे।
हाँ, इस सब के लिए मनुष्य का लालच, लालच को कहा जाता है एवरिश यानी ग्रीड, एवरिश ग्रीड, लालच ही जिम्मेदार होगा। आप वीडियो को रोक करके इन वर्ड्स को याद रख सकते हैं और फिर इस प्रकार का टेस्ट दे सकते हैं। देखिए यहाँ पर वही वर्ड्स आपको यहाँ खाली जगहों पे लिखना है, तो वीडियो को रोक करके आप इन वर्ड्स को लिख सकते हैं। तो इस प्रकार से आपका यहीं पर एक छोटा सा टेस्ट भी होता रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले कुछ वर्ड्स को देखते हैं। जिसने सभी, अब यहाँ पर इन चार सेंटेंसेस से हम चार यानी कि टोटल मिलाकर के आठ वर्ड सीखेंगे। जिसने सभी मानदंडों को नज़रअंदाज किया और जलवायु को विषैला, आपको स्टोरी को ध्यान में रखना है, विषैला बना दिया। स्थिति चाहे निराशाजनक हो, पर हमें एक दूसरे को दोषी न ठहराकर स्थिति को ठीक करना होगा। तो चलिए मानदंडों, विषैला, निराशाजनक और दोषी को क्या कहा जाता है इसे ENGLISH में देखते हैं। जिसने सभी मानदंडों, यहाँ पर कहा गया है मानदंडों, मानदंडों का मतलब होता है यार्डस्टिक या फिर स्टैंडर्ड को नजरअंदाज किया और जलवायु को विषैला यानी टॉक्सिक, पॉइजनियस बना दिया। आप इमेजेस का सहारा ले सकते हैं। स्थिति चाहे निराशाजनक हो, आप इमेजेस को देख सकते हैं। स्थिति चाहे निराशाजनक, निराशाजनक को ENGLISH में कहा जाता है सॉम्बर ग्लूमी, सॉम्बर ग्लूमी हो, पर हमें एक दूसरे को दोषी यानी कि अक्यूज्ड, इंडिक्टेड न ठहराकर स्थिति ठीक करनी होगी। तो इस प्रकार से आप इन वर्ड्स को याद रख सकते हैं और वीडियो को रोकिए, इन्हें वर्ड्स को याद रखिए और फिर चलिए एक छोटा सा टेस्ट देते हैं। जिसने सभी, इन जगहों पर आप सोचने की कोशिश करिए यहाँ पर क्या होगा, और यहाँ पर आप इन खाली जगहों पर वर्ड्स को लिखने की कोशिश करिएगा। यदि आप ये कर पाते हैं तो देखिए करीब करीब कम से कम पाँच से सात मिनट के इस वीडियो में आप बहुत अच्छे तरीके से वोकैब याद कर पाएंगे। तो आप वीडियो रोक करके ये काम कर सकते हैं। चलिए अब एक छोटा सा अंत में एक टेस्ट ले लेते हैं। इस टेस्ट में यहाँ पर रेड कलर से कुछ शब्द लिखे गए हैं, यही वर्ड आप पहले पढ़ चुके हैं, तो यहाँ पर एक छोटा सा टेस्ट देते हैं। बैकॉन्ड को क्या कहा जाता है, सोचने की कोशिश करिए। कॉल्ड, इसका सही आंसर होगा कॉल्ड। सॉम्बर, सॉम्बर को क्या कहा जाता है, सोचने की कोशिश करिए, क्या होगा इसका सिनोनिम। ग्लूमी, इसका सही आंसर होगा ग्लूमी। रिग्रेस का सही सिनोनिम ढूंढने की कोशिश करिए। बैकस्लाइड, इसका सही आंसर होगा बैकस्लाइड। तो मैं उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको काम आएगा और इसी प्रकार से आगे भी हम इन वीडियोस को लाते रहेंगे। एक छोटा सा टेस्ट भी हम इसी दौरान ऑर्गेनाइज करेंगे जिसमें पिछली स्टोरीज के वर्ड्स का हम एक टेस्ट लेंगे वो कैप पर बेस्ड। तो मैं उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको काम आ रहा होगा। इस वीडियो को देखने के लिए थैंक यू।